Hey how's it going man, आप देख रहे हैं the Indian bachelor A K A MGTOW India. तो ये पोस्ट मुझे इंस्टाग्राम पर मिला है, दी डोमिनो इफेक्ट बोल के। तो सिंगल पेरेंट्स, जब पेरेंट्स डिवोर्स होते हैं, ninety percent of the time बच्चा औरत के पास ही चले आता है, मदर के पास चले आता है। एंड वो बड़ा होता है अपने बाप को हेट करते हुए, क्योंकि माँ एकदम तपी हुई होती है उसके हस्बैंड के साथ एंड अपने बच्चे को बड़ा करती है उसके बारे में गलत बोल बोल कर। अगर आदमी सही भी रहा, औरत ही मोस्टली तो औरत का ही फॉल्ट होता है यार, औरत इतनी कॉम्प्लिकेटेड होती है। एंड डिवोर्स के बाद औरत जब बच्चे को लेकर जाती है तो ऑब्वियसली वो उसके हस्बैंड के बारे में, एक्स हस्बैंड के बारे में बुरा ही बोलेगी एंड बच्चा वो ऑब्वियसली मैनिपुलेट होकर वो भी समझेगा बाप एकदम चूतिया था। तो दी डोमिनो इफेक्ट देखें पोस्ट में, I don't need a man माँ बोल रही है, उसकी बेटी I don't want a man बोल रही है एंड उसका सबसे छोटा बच्चा I don't want to be a man. ऐसी ही सोसाइटी बन बने जा रही है भाई। टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी, आदमी बुरा है, मर्द मर्दानगी बुरी चीज़ है, ऐसे ही मर्दों को वीक किया जा रहा है। ये इक्वल राइट्स देकर औरत मर्दों की तरह हो जा रही है एंड आदमियों की ज़रूरत नहीं है बोल रही है। एंड उसके जो बच्चे होते हैं, बच्चों को भी ऐसा ट्रेन कर रही है मैस्कुलिन ना रहे एंड फेमिनिन रहे। तो इसीलिए आप आजकल देख रहे हैं कि बहुत मीठे आदमी हैं, बहुत फेमिनिन, वो स्ट्रॉन्ग मैस्कुलिन कैसे होते थे यार। आप जिम जिम्स में मिल जाएंगे, आप जिम जाएंगे थोड़े उधर आपको दिख जाएंगे थोड़े मैस्कुलिन बंदे, क्योंकि बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं, ज़रा टेस्टोस्टेरोन लेवल्स वगैरह बड़े होते हैं, बढ़े हुए होते हैं लेवल्स, तो उधर दिख जाते हैं। वरना आप जनरल लाइफ में, आपके ऑफिसेज में, आपके स्कूल्स में देखें, बहुत मीठे मीठे बात करने नहीं आता, एकदम लड़कियों की तरह बात करते हैं, एकदम वो लोग की ड्रेसिंग सेंस एकदम फेमिनिन होती है। आप अब इंडिया में तो थोड़ा ठीक है, एवरेज ही है। मैं इधर आप मैं भी फ़िलहाल यूके में हूँ, यूके में पढ़ाई कर रहा हूँ, तो ओए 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 यार, मर्द नाम की चीज़ ही ख़त्म हो गई है यहाँ पर। सिर्फ मैं जब जिम जाता हूँ उधर देखता हूँ थोड़े एक आध दिख जाते हैं सही, हाँ यार ये मर्द है असल, ऐसा दिख के आता है। वरना मैं मेरे यूनिवर्सिटी में जॉब पे जब जाता हूँ बहुत कम दिखते हैं कि यार ये मर्द बंदा है। इधर तो लड़के लड़कियों के ड्रेसेस पहन लेके, मेकअप करके, बहुत फेमिनिन तरीके से बात करके हो गए हैं, क्योंकि डिवोर्स रेट्स इतना ज़्यादा है और अपनी माँ के पास रहते हैं ये लोग, माँ के साथ बड़े होते हैं और बचपन से सुनते आते हैं कि उनका, उसका एक्स हस्बैंड एक्स बॉयफ्रेंड कितना बुरा था। और विदाउट मेल एक्सपोजर ये लोग एकदम माँ बहनों में बड़े होते हैं तो मैस्कुलिन ट्रेनिंग नहीं मिलती है। तो इसका सल्यूशन क्या है यार? शादी ना करो, जो बच्चों को ये इल ट्रीटमेंट, ये फीमेल टॉर्चर से बचाओ और शादी नहीं करके बेसिकली। और और आदमियों को हमारा काम है, आदमियों को एनलाइटन करना ये MGTOW और red pill नॉलेज के साथ, थोड़े और मैस्कुलिन बनाना जो भी अभी मर्द हैं हमारे हमारे कंट्री में, हमारे आसपास, ऐसे red pill MGTOW videos and post share करके ज़रा वो लोग की नॉलेज एंड बस एनलाइटमेंट देना वो लोग को। बहुत कमज़ोर हो गए आदमी, स्ट्रांग होना चाहिए। अभी फ़िलहाल औरत डोमिनेट कर रही है दुनिया। खैर गाइस, फिर मिलते हैं, धन्यवाद।